हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Kirtika. Ame gujarati recipes में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम भेल के लिए सुखी ग्रीन चटनी बनाएंगे, जिसे आप 10 से 12 दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम इस तरह का मिक्सर का जार लेंगे। अब हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। हरे धनिया को ऐसे डंठल के साथ ही लेना है और अच्छे से वॉश करके लेना है। अब थोड़ा सा पुदीना डालेंगे और यहाँ पे 3 से 4 हरी मिर्च डालेंगे और छोटा टुकड़ा अदरक का। अब नींबू का रस डालेंगे। नींबू के रस से हमारी चटनी ग्रीन ही रहेगी। अब हम इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे, आधा टीस्पून जितना। अब वन फोर टीस्पून जितना नमक डालेंगे। अब चटनी को हमें पाउडर फॉर्म में बनाना है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे रोस्टेड चना लिया है, जो हल्दी और नमक वाला है। आप रोस्टेड चना दाल भी ले सकते हो या तो जो फ्राई की हुई चना दाल आती है वो भी ले सकते हो। अब हम यहाँ पे वन फोर कप जितना चना डालेंगे। अब सारी चीज़ों को हमें अच्छे से पीस लेना है। तो अब हम इसे पीस लेंगे। तो इसी तरह से हमें मिक्सर को चालू बंद करके इसे पीसना है। आप देख सकते हो, इसे आप इसी तरह से ही पीसिएगा ताकि हमारी चटनी एकदम ड्राई ही बने। तो आप देख सकते हो कि हमारी चटनी अच्छे से बन चुकी है। इसे आप इसी तरह से 3 से 4 दिन तक बाहर रख सकते हो। इसे आप ठंडा करके कोई भी एयरटाइट कंटेनर में भर के 10 से 12 दिन तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हो और बहुत सारी रेसिपी में उसका उपयोग भी कर सकते हो। I hope recipe आपको अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.